आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार किये गए सदस्यों की पहचान अनुबत्र पार्थी और शाहिद अली के रूप में हुई है यह गिरो इन गाड़ियों को ऑनलाइन साइट्स के जर्ये बेचने का काम करते थे वही पूरे मामले में DCP पुर्वे हदिश कुमार ने बताया कि इस गैंग के सदस्यों को गिरफतार करने में सर्वसलांस टीम ने एहम भोमिकानी भाई है इनकी मोड़े सोपरेंडी बड़ी विचितर थी जो गाड़ियां कहीं एक्सिदेंट में या बहुत पुरानी होने के कारण कंडम हो जाती थी वो गाड़ियां खरिदने के खरिदर कर ये लोग उसके पेपस रखते थे तथा उसी मोडल की यानि के उसी वर्स की और उसी प्रकार की गाड़ी चुराते थे चुराने के बाद में उन गाड़ियों पर जो गाड़ी कंडम होई है कटी है नश्ट हो गई है उनके चेचिस नंबर और इंजिन नंबर उन पर एनग्रेव करा देते कागजों में कंटम्ट हो चुकी गाडियां सडकों पर दोड रही हैं इन्हीं कंटम्ट गाडियों को आज पोलिस ने बरामत किये क्योंकि ये जो गाडियां आप देख रहे हैं ये नंबर जो गाडियों पर पड़े हुए हैं इन नंबरों की गाडियां कपार पूरी तरीके स कट चुकी हैं लेकिन ये गिरो उन्हीं संगी गाड़ियों को चुरा कर उस पर पुराना नंबर डाल किरहकों को बेच रहे थे इसमें पोलिस ने एक बड़ा खुलासा करते हुए आरोपियों को भी गिरफतार किया है लेकिन सवाल है कि आखिर जब इससे पहले भी एक बड़ किरो पकड़ा गिया था उसका में सरगना अभी तक फरार है और जो आज पकड़े गए हैं उसका भी सरगना वही है लगभग पुलिस इस मामले में सौ से अधिक गाड़ियां भी बरामत कर चुकी है लेकिन सरगना अभी भी गिरफत से दूर पुलिस का कहना है कि इस मामले म जो में सरगना है उसकी भी तलास की जा रही है और उसको भी जल्द गिरफतार किया जाएगा वीडियो जनलिस्ट अर्विन के साथ मुहमत कलीम प्राइम टीवी लखनव इस खबर में बस नता ही देशुनियां की तमाम खबरों के लिए देख के रही प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार